एवरीवन, कक्षा 10 वाले और कक्षा 12 वालों का सबसे तगड़ा कमेंट रहता है कि सर हमें बताइए कि अगर मैंने 6 subject का पेपर दिया, कक्षा 10 वाले के बारे में बात कर रहा हूं, और गलती से उसमें एक विषय में फेल है तो क्या Result me fail लिख करके आएगा। चलिए हम आपको पूरा प्रूफ दिखाते हैं। इस बच्चे का रिजल्ट देखिए यहाँ पे, ठीक है, और देखने के बाद एक गौर कीजिए कि यहाँ पे हिंदी में इसको एक मिनट थोड़ा सा, यहाँ पे हिंदी में 12 नंबर थ्योरी में मिला है और प्रैक्टिकल में 29, टोटल 41 नंबर, और 41 नंबर यहीं पे फेल लिखा है। क्यों? क्योंकि थ्योरी में इसके कम मार्क्स हैं। थ्योरी में इसके 23 मार्क्स होने थे, अगर यहाँ पर 23 मार्क्स होता तो ये पास माना जाता, लेकिन 23 मार्क्स से इसके कम है इसलिए इसमें फेल है। अच्छा, जब हिंदी में फेल है तो यहाँ पे रिजल्ट में क्या दिखा गया है, पास। तो किसी एक subject में अगर आप फेल हैं तो उसी subject के बगल में फेल लिखा रहेगा, लेकिन ओवरऑल रिजल्ट में आपका पास लिखा रहेगा, ठीक है। तो आप समझ गए होंगे। लेकिन अगर इंटरमीडिएट में है, 5 subject में किसी में फेल हैं तो आपको फेल लिखा रहेगा, उसमें पास लिखा नहीं आएगा। ये इंटरमीडिएट के रिजल्ट का रूल है। तो समझ में आया आपको? पक्का कंफर्म करिए। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।